ॐ मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपा तमहं वंदे परमानन्दमाधवम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। ॐ शान्ति। अध्याय नौ। ओम श्री परमात्मने नमः। अथ नमो अध्याय। विज्ञान सहित ज्ञान के कथन की प्रतिज्ञा। श्री भगवान उवाच इदं तु ते गुह्यतमं प्रवच्छा प्रवक्ष्यामि अनसूयवे ज्ञान विज्ञान सहितं यज् ज्ञात्वा मोक्षसे शुभात्। भगवान कहते हैं, उसके पश्चात भगवान श्री कृष्ण बोले, हे अर्जुन, तुझ दोष दृष्टि रहित भक्त के लिए इस परम गोपनीय विज्ञान सहित ज्ञान को भली भांति कहूँगा कि जिसको जानकर तू दुख रूप संसार से मुक्त हो जाएगा। तो भगवान कहते हैं, तुझे ऐसा ज्ञान जो गोप अति गोपनीय है, गुह्यतमम विज्ञान सहित ज्ञान को, विज्ञान सहित ज्ञान को भली भांति कहूँगा, जिसको जानकर तू दुख रूप संसार से मुक्त हो जाएगा। लेकिन भगवान ने अर्जुन को अभी तक क्यों नहीं कहा ये बात? ये पहले ही कही बात कही जा सकती थी। तो भगवान इसमें एक बड़ी शर्त और जोड़ दी कि अब कह रहा हूँ, परम गोपनीय जो है गुह्यतम विज्ञान सहितम ज्ञानम, जो बहुत गोपनीय है और जिसको जानकर तू दुख रूप संसार से मुक्त हो जाएगा, फिर दुख रूप जो संसार है उससे तू मुक्त हो जाएगा। और बहुत गुह्यतम है, बहुत गोपनीय है और विज्ञान सहित, तो अभी तक क्यों नहीं कहा? भगवान कहते हैं अभी तक इसलिए नहीं कहा क्योंकि अब अब क्यों कह रहे हैं? अनसूयवे अनसूयवे, दोष रहित, दोष दृष्टि रहित भक्ति के लिए। जब भक्त का मन दोष दृष्टि रहित हो जाता। देखो, कोई भी संसार की वस्तुएँ हम निरपेक्ष नहीं देख पाते, हर समय उसके साथ सापेक्ष होते, हम अपनी दृष्टि उसके साथ जोड़ देते। वस्तु क्या है, कैसी है नहीं देखते हैं, उसके साथ हमारी दृष्टि जुड़ जाती है, हमारा विचार जुड़ जाता है। तो बिना विचार के, बिना अपने को हम जोड़े वस्तु को एज it is. अब कहने को प्रभुपाद जी ने, हरे कृष्णा वालों ने, इस्कॉन वालों ने, प्रभुपाद जी ने गीता लिखी है और गीता का नाम उन्होंने दिया है गीता एज it is. लेकिन गीता एज it is है नहीं, है नहीं। अब जो प्रभुपाद की दृष्टि थी, प्रभुपाद ने अपनी दृष्टि जोड़ दी उसमें। उनकी भक्ति की दृष्टि थी तो हर जगह भक्ति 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 हर जगह, जैसी उनकी दृष्टि थी। शंकर की दृष्टि में देखो तो शंकर ने भी गीता एज it is लिखा, उन्होंने हर जगह अपनी दृष्टि जोड़ दी, तो हर जगह उनको ज्ञान ही दिखाई देने पर लगा, ज्ञान ही दिखने में आया। तिलक ने भी, लोकमान्य तिलक ने भी गीता पर भाष्य लिखा, तो तिलक ने अपनी दृष्टि जोड़ दी, उसमें हर जगह कर्म दिख गया। तिलक को हर जगह कर्म दिख गया, शंकर को, शंकराचार्य को हर जगह ज्ञान दिख गया, प्रभुपाद को हर जगह भक्ति दिख गई। ये गीता कृष्ण की दृष्टि नहीं है, ये व्यक्ति ने अपनी अपनी दृष्टियों को गीता पर आरोपित किया है। तो भगवान कहते हैं अभी तक हमारी जो मानसिकता है हर चीज के साथ हम अपनी दृष्टि जोड़ देते हैं। कोई चीज जैसी है वैसी नहीं देखते, निरपेक्ष होके नहीं देखते, सापेक्ष होके। एक चीज वही व्यक्ति कुछ और दिख रहा, दूसरा कोई और दिखेगा। कभी-कभी आप देखो आकाश में जो बादल होते हैं, उन आकाश के बादलों को देख के कितने लोग तरह-तरह की बातें कहेंगे। कोई कहेगा इसमें देखो वो भगवान कृष्ण की बांसुरी दिख रही है, भगवान कृष्ण दिख रहे हैं। कोई वहाँ क्राइस्ट को देख लेगा, कोई ओम देखने लगता है, देखो ओम बना हुआ है।
अब जैसी व्यक्ति की कहते हैं, जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि। सृष्टि अपने में कुछ नहीं है, सृष्टि जो है सो है, लेकिन हम वैसा देखते नहीं हैं। हम हर समय अपने को बीच में ले आते हैं, अपने को उसके साथ जोड़ देते हैं, तो सापेक्ष हो जाती है। जैसी हमारी दृष्टि होती है वैसी सृष्टि दिखने लगती है। अब कभी-कभी पहले जो गाड़ी चलती थी और गाड़ी के आवाज़ जो चलने की इंजन की आवाज़ होती थी, वो तरह-तरह के लोग पैसे के उसके साथ जोड़ के दो गा ये इंजन की आवाज़ ये कह रही, वो कह रहा है इंजन की आवाज़ ये कह रही। अब वो एक आवाज़ है, लेकिन हम अपनी उसके साथ जोड़ दे, अपना मन जोड़ देते हैं, अपनी मान्यता जोड़ देते हैं, अपनी दृष्टि जोड़ देते हैं। तो भगवान कहते हैं अभी तक के हमारी जितनी दोष थी, अब आप जितने भी देखें आस्तिक और नास्तिक का क्या फर्क है। एक व्यक्ति है, एक व्यक्ति अपने में है, लेकिन जिसकी उससे मित्रता है उसे उसके गुण दिख रहे, जिससे उसकी मित्रता है उसमें उसे गुण ही गुण दिख रहे। जिसका प्रेम है, मित्रता है, अपनापन है, उसमें उसके गुण दिख रहे। और जिसका उससे द्वेष है, बैर है, शत्रुता है, उसे दोष दिख रहे। उस व्यक्ति में हैं दोनों, लेकिन दोष देखने वाला दोष देख लेता और गुण देखने वाला गुण देख लेता। अब जैसा हम चाहें, जैसी हमारी दृष्टि हो। तो भगवान कहते हैं दोष दृष्टि, जो आस्तिक है उसे सब जगह भगवान दिख रहा, और जो नास्तिक है उसे कहता कहाँ है भगवान, दिखाओ कहाँ है भगवान। ये अपने अपने भाव पर है, अपने अपनी दृष्टि पर है। अब दृष्टि अभी तक अर्जुन की सात आठ अध्याय तक भगवान ने अर्जुन को देखा, अर्जुन अभी तर्क के स्तर पर जी रहा था, बुद्धि के स्तर पर जी रहा था। और जब तर्क के स्तर पर व्यक्ति जी रहा हो, बुद्धि के से जी रहा हो, हर चीज में तर्क, हर चीज में कारण, तो भगवान कहते हैं अभी ये बुद्धि के स्तर पर है, तर्क के स्तर पर है। तो भगवान के साथ वो संघर्ष में है, वो प्रश्न के ऊपर प्रश्न खड़ा करता, प्रश्न के ऊपर फिर प्रश्न खड़ा करता। एक प्रश्न का कृष्ण उत्तर देते हैं, उस बीच में वो दूसरा प्रश्न खड़ा कर देता, दूसरे प्रश्न का कृष्ण उत्तर देते हैं, वो तीसरा प्रश्न खड़ा, क्योंकि वो सारे के सारे प्रश्न उसकी बुद्धि से आ रहे, ये तर्क से आ रहे। आज अर्जुन पहली बार अपने बुद्धि को छोड़ के हृदय के भाव स्तर पर आ रहा है, बुद्धि को छोड़ के भाव के स्तर पर आ रहा है, समर्पण के स्तर पर आ रहा है।
अब व्यक्ति बुद्धि के स्तर पर है तो संघर्ष में जाएगा, बुद्धि के स्तर पर है तो संघर्ष में जाएगा, और हृदय के स्तर पर है तो समर्पण में जाएगा। हृदय पर है तो समर्पण में स्वीकार करना चाहेगा, समझना चाहेगा, तब उसके अंदर जिज्ञासा होगी। सच सच को, सत्य को समझने की जिज्ञासा होगी। और जो बुद्धि के स्तर पर जी रहा उसमें जिज्ञासा नहीं होती, उसमें कौतूहल होता। उसके साथ शिष्य के साथ जब हृदय से जुड़ा हो, शिष्य के साथ गुरु का संवाद होता है, गुरु का संवाद होता है, हृदय से हृदय की बात होती है, दिल से दिल जुड़े होते हैं। लेकिन जो दो व्यक्ति जो बुद्धि के स्तर पर जीत रहे हैं, वहाँ तर्क, वहाँ पे संवाद नहीं होता है। उसे कहते हैं, संस्कृत में कहते हैं वितंडा होता है या विवाद होता है। एक जब कुछ कह रहा है तो दूसरा उसकी बात सुन नहीं रहा, समझ नहीं रहा, उसकी बात का खंडन कैसे किया जाए। जो ये बात व्यक्ति कह रहा है, इसके बात का खंडन कैसे किया जाए, इतने बीच में वो ये सोचेगा इसकी बात का खंडन कैसे करें, इसकी बात को काट कैसे निकालें। तो वो संवाद नहीं है, वो विवाद होगा, वितंडा होगा, दो बुद्धियों की टकराहट होगी, दो बुद्धि एक दूसरे के साथ संघर्ष में। लेकिन जब दिल से दिल की बात हो, हृदय से व्यक्ति जुड़ा हो, तो गुरु और शिष्य के बीच में एक संवाद होता है। जो संवाद दिल से बात आती है और दिल को बात को बात जाती है, दिल को छूती है। तो भगवान कहते हैं अर्जुन से, अब अर्जुन तू बुद्धि छोड़ के हृदय के स्तर पर आया है, बुद्धि को छोड़कर हृदय के स्तर पर आया है। अब ट्रस्ट है, श्रद्धा है। हृदय का अर्थ है ट्रस्टिंग माइंड, विश्वास, भरोसा, श्रद्धा। जब तक श्रद्धा ना हो तो बुद्धि की टकराहट थी, विवाद था। अब पहली बार तुम दिल के, के स्तर पर आया है तो अब संवाद। अब भगवान कह रहे हैं मैं तुझे वो बात कहेंगे जो बहुत गोपनीय है, क्योंकि अब तेरी दृष्टि दोष दृष्टि रहित हो गई। अभी तक तो दोष दिख रहा था, एक आस्तिक है उसे दोष गुण दिख रहे हैं, नास्तिक उसे दोष दिख रहे हैं। लेकिन भगवान कहते हैं संत संत वह है न जद न जिसकी दृष्टि दोष की है न गुण की है, एक निरपेक्ष दृष्टि हो, निरपेक्ष दृष्टि हो। राम कथा में आती है, कहते एक बार एक नाथ जी राम कथा लिख रहे, रामायण लिखी एकनाथ जी ने, एकनाथ रामायण लिखी। तो जब दिन भर एकनाथ जी रामायण लिखते हैं, शाम को रामायण सुनाते हैं। जो श्रद्धालु आते हैं, सत्संगी आते हैं, उन्हें राम कथा का रोज पाठ सुनाते हैं, राम कथा सुनाते हैं। और ऐसी मान्यता है कि जहाँ राम कथा हो तो कहते हैं हनुमान जी ज़रूर वहाँ सुनने जाते। तो एकनाथ जी रामायण सुनाते हैं, हनुमान जी श्रोताओं के बीच में चुप छिप कर आते हैं, बैठते हैं वेश बदल के और राम कथा सुनते हैं। अब राम कथा हनुमान जी को आश्चर्य होता घटना है त्रेता युग की और ये संत लिख रहे हैं कलयुग में। त्रेता युग की हर घटना ऐसे अक्षरशः सा सच लिख रहे हैं कि जैसे कोई आँखों देखी घटना हो। हनुमान जी को भी बड़ा आश्चर्य। कहते हैं रामायण की घट, रामायण लिखते लिखते एक नाथ जी की रामायण आ जाती है वहाँ पर कि जब हनुमान जी लंका में सीता की खोज में गए थे तो अशोक वाटिका के फूल रक्त वर्ण थे। अब एकनाथ जी लिख रहे हैं कि जब हनुमान जी अशोक वाटिका में गए थे सीता की खोज में तो अशोक वाटिका के फूल श्वेत वर्ण थे, सफ़ेद रंग के थे। एकनाथ जी लिख रहे हैं सफ़ेद रंग के थे। हनुमान जी को लगा इस संत ने सब कुछ तो ठीक लिखा, लेकिन यहाँ गलत हो रहा, यहाँ भूल हो गई, यहाँ चूक गया। और राम कथा में भूल हो जाए तो हनुमान जी के लिए स्वीकार नहीं है, असह्य। तो कहते हैं श्रोताओं के बीच से हनुमान जी ने आवाज़ लगाई कि जब हनुमान जी गए थे अशोक वाटिका में सीता की खोज में, तो उस अशोक वाटिका के फूल श्वेत वर्ण नहीं थे, रक्त वर्ण थे, सफ़ेद नहीं थे, लाल रंग के थे। एक नाथ जी ने उस श्रोताओं की बीच से आई हुई आवाज़ को सुना अनसुना किया, कहा जो मैंने लिखा वो ठीक लिखा, चुप बैठो। जो मैंने लिखा है सब ठीक लिखा है, चुप बैठो, सुनो। हनुमान जी को लगा ये संत बड़ा दुराग्रही है, झूठ राम कथा में झूठ जोड़ रहा है और मेरे कहने पर भी ये सुधार करने को तैयार नहीं है। तो कहते हनुमान ने प्रकट होकर कहा कि देखो मैं हनुमान हूँ और मैं नहीं चाहता कि राम कथा में कुछ अशुद्धि हो, झूठ हो, घटना मुझसे संबंधित है। और जब मैं अशोक वाटिका में गए थे सीता के खोज में, तो मैंने इन आंखों से देखा था अशोक वाटिका के फूल लाल रंग के थे, श्वेत वर्ण थे।
एक नाथ जी ने सुना, हनुमान जी को प्रणाम किया और हनुमान जी को कहा, मैं आपको प्रणाम करता हूँ, लेकिन फिर भी जो मैंने लिखा वो ठीक लिखा हनुमान जी, जो मैंने लिखा वो ठीक लिखा है। लेकिन एक नाथ जी अपने रामायण में सुधार को तैयार नहीं, सुधारने को तैयार नहीं। कहते हैं भगवान हनुमान जी ने ये बात भगवान राम से जाके कही कि कलयुग में एक ऐसा भक्त है जो रामायण में सब कुछ ठीक लिखा लेकिन एक जगह झूठ है और वो सुधार करने को तैयार नहीं है। और हनुमान जी ने बात बताई कि जब मैं खुद गया था, इन आंखों से मैंने देखा था तो अशोक वाटिका के फूल रक्तवर्ण थे, लाल रंग कर थे, और ये संत लिख रहा है श्वेत वर्ण थे, सफेद रंग के थे, संत ने ये लिखा है। तो कहते वहां जानकी जी बैठी हुई थी। जानकी जी ने कहा, हनुमान जी तुम तो थोड़ी देर के लिए गए थे, मैं वहां लंबे समय रही और मैंने अपनी इन आंखों से देखा था कि अशोक वाटिका के फूल श्याम वर्ण थे, श्याम वर्ण थे, मैंने खुद इन आंखों से देखा है। अब हनुमान जी उस भक्त को तो झूठा कह सकते थे, लेकिन जानकी को कैसे कहें कि रक्त वर्ण नहीं थे, श्याम वर्ण थे। हनुमान जी ने भगवान राम से पूछा, सच्चाई क्या है? जानकी जी कह रही श्याम वर्ण थे, श्यामले रंग के थे, नील वर्ण थे, और ये भक्त ने लिखा है श्वेत वर्ण थे, और मैंने देखा है रक्त वर्ण थे, लाल रंग के थे, सच्चाई क्या है? भगवान ने कहा, हनुमान जी उस भक्त ने जो लिखा है वो सही लिखा है, उस भक्त ने जो लिखा है वो सही लिखा है। अशोक वाटिका के फूल श्वेत वर्ण ही थे, लेकिन हनुमान जी जब तुम वहां गए थे तुम्हारे अंदर क्रोध था, आवेश था, क्रोध में आवेश में तुम्हारे आंखों पर लालामी आ गई थी, और उन लाल आंखों से वो श्वेत वर्ण फूल भी तुम्हें सफेद नहीं लाल दिखे। और जानकी का जब हरण हुआ तो जानकी के आंखों में भगवान राम का स्वरूप छाया हुआ था, जानकी की नेत्रों में भगवान राम समाये हुए थे, तो उन्होंने जो कुछ देखा वो श्याम वर्ण देखा, राम के रूप में देखा, राम के रंग का देखा, तो उन्हें श्याम वर्ण देखे। लेकिन संत ने जो लिखा है वो ठीक लिखा है, श्वेत वर्ण ही थे। जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि हो जाती। अब भगवान पहली बार कहते हैं, अर्जुन तेरी दृष्टि दोष दृष्टि रहित हुई है, अनसूयवे, अभी दृष्टि तेरी दोषपूर्ण थी, अब अभी तक तुम बुद्धि से जोड़ा था, तर्क से जोड़ा था, आज पहली बार तुम अब हृदय से जुड़ा है, भाव से जुड़ा है, प्रेम से जुड़ा है, भक्ति से जुड़ा है।
इसलिए भगवान कहते हैं, मैं तुझे वो परम गोपनीय विज्ञान सहित ज्ञान को कहूँगा। परम गोपनीय। और परम गोपनीय विज्ञान सहित, देखो परम गोपनीय इसलिए है कि ये दूसरे के द्वारा बताया जाना, कहना, समझना मुश्किल है। अब देखो सभी विद्युत के उपकरण, सभी विद्युत के उपकरण जितने भी हैं, ये बिजली से चलते हैं। सभी बिजली से चलते हैं। पंखा चल रहा तो बिजली से चल रहा, बल्ब जल रहे तो बिजली से जल रहे, फ्रिज, टीवी जो भी चल रहे बिजली से चल रहे। अब जब भी तुम जानना चाहोगे कि बिजली है या नहीं तो क्या करोगे? किसी ना किसी इंस्ट्रूमेंट को उपयोग करके देखोगे। बल्ब जला के देखोगे तो कहोगे बिजली है, पंखा चला के देखोगे तो कहोगे बिजली है, फ्रिज चल रहा तो तुम कहोगे बिजली है, हीटर चल रहा है तो तुम कहोगे बिजली है। तो सीधा बिजली को देखने का कोई कारण उपाय नहीं है कि बिना इन उपकरणों के, बिना इन उपकरणों के सीधा बिजली को कैसे जानोगे, कैसे देखोगे? जब भी देखोगे उपकरणों के माध्यम से जानोगे। उपकरण बीच में माध्यम बनेंगे, साधन बनेंगे प्रकट करने के लिए। बिजली को प्रकट करने के लिए कोई ना कोई उपकरण माध्यम बनते हैं। ऐसे ही परमात्मा परम गोपनीय है। अब परम गोपनीय परमात्मा को कैसे जानोगे? जब जानोगे तो उपकरणों के माध्यम से, तो हमारी समझ उपकरण की हो जाती है। अब किसी बच्चे से पूछो, बच्चे से पूछो बिजली कैसी होती है, तो क्या बच्चा कहेगा बिजली में लाइट होती है। दूसरे से पंखा चलता हुआ देख रहा, वो कह रहा बिजली में हवा होती है। तीसरा व्यक्ति कहेगा जो हीटर को देख रहा है वो कहे बिजली में गर्मी होती है, आग होती है। चौथा व्यक्ति कहेगा नहीं बिजली तो ठंडी होती है। अब सब बात सच्चाई है, लेकिन क्योंकि इन्होंने उपकरण देखे हैं और उपकरणों से जो उपकरणों की क्रिया थी, जो इंस्ट्रूमेंट थे, इंस्ट्रूमेंट के जो फंक्शन थे, उपकरणों की जो क्रिया थी, उस क्रिया को देखा और बिजली के बारे में इन्होंने निर्णय किया। बिजली के बारे में सीधा बिजली को देखने का कोई उपाय नहीं। वो कहते हैं ना, जो चार अंधे हाथी को देखने जाते कि हाथी कैसा है, चार अंधों ने। अब एक ने हाथी की पैर को देखा तो कहेगा, हाथी तो खम्मे जैसा है। जिसने हाथी के पैर का स्पर्श किया वो कहेगा, ये तो हाथी तो खम्मे जैसा है। जिसने हाथी के पेट को स्पर्श किया है, हाथी के पेट पर हाथ फेरा, वो कहेगा हाथी तो ढोलक जैसा है। जिसने हाथी के सूंड देखे वो कहेगा हाथी तो एक मूसल जैसा है। जिसने हाथी का कान का स्पर्श किया वो कहेगा हाथी तो सूप जैसा है। और सब वो झगड़ा करेंगे, एक कहेगा नहीं मूसल जैसा है, दूसरा कहेगा खम्मे जैसा है, तीसरा कहेगा ढोलक जैसा है, चौथा कहेगा सूप जैसा है। चारों ने देखा और अपने अपने अनुभव को बताया, लेकिन उनको आँख नहीं थी। ऐसे ही जैसे चार बच्चों ने बिजली के चार उपकरण देखे और बिजली का बता दिया कि बिजली ऐसी है, बिजली में प्रकाश है, बिजली में गर्मी है, बिजली में ठंडी है। लेकिन जो समझदार है वो सब समझते हैं कि न बिजली में प्रकाश है, न बिजली में कोई हवा है, न बिजली में कोई गर्माहट है, न कोई ठंडी है। ये सारे के सारे उपकरणों के धर्म हैं। ये जो भी है वो सब उपकरणों के धर्म हैं। जैसा उपकरण है वैसा उनका फंक्शन हो गया, वैसा उनका व्यवहार हो गया, वैसी उनसे क्रिया होने लगी। ये उपकरणों के धर्म है। बिजली में ये कोई भी धर्म नहीं है, ना बिजली में रोशनी है, ना हवा है, ना ठंडी है, ना गर्मी। जो प्रौढ़ है वो समझ रहा है, लेकिन बच्चे हैं वो झगड़ा करें। ऐसे ही जो नेत्रहीन है वो झगड़ा करें कि बिजली हाथी ऐसा है, लेकिन जिसको आँख है वो कहेगा ये सब एक एक अंग को जाना है, इन्होंने एक एक अंग को जाना है हाथी के, लेकिन हाथी में सब है। हाथी सूंड जैसा, हाथी मूसल जैसा भी है जैसा है, हाथी में ढोलक जैसा भी है, हाथी खम्मे जैसा भी है, हाथी में सूप जैसा, क्योंकि इसने अलग-अलग एक एक अंग को जाना है। और समग्रता में जिसने उसे जाना है, समग्रता में, समग्रता में वही जान पाता जिसे आँख है, जिसे आँख है वो समग्रता में जान पाता, जिसे आँख है। तो भगवान कहते हैं अर्जुन अब मैं तुझे परम गोपनीय है, क्योंकि अब तेरे पास विवेक की आँख है, अब भाव की आँख है तेरे पास, अब तू देख पाएगा। अब तेरे पास विवेक की आँख है, तेरे पास श्रद्धा की आँख है, भाव की आँख है, प्रेम की आँख है, अब तू देख पाएगा।
और देखो, अगर अर्जुन में श्रद्धा ना होती और कृष्ण अपने बारे में कहें कि मैं ऐसा मैं ऐसा तो व्यक्ति क्या कहें, ये बड़ा आत्मश्लाघी है, आत्मश्लाघी है। झूठी आत्म अपनी अपनी प्रशंसा अपने मुँह से कर रहा है, अपने मुँह से ही अपनी प्रशंसा कर रहा है कि मैं ये हूँ, मैं ये हूँ। ये बात भगवान दुर्योधन को नहीं कह सकते थे कि मैं क्या हूँ, दुशासन को नहीं कह सकते थे ये बात मैं क्या हूँ। ये अर्जुन को ही कह सके, क्योंकि अर्जुन में दोष दृष्टि नहीं है। अर्जुन अब अब अर्जुन में दोष दृष्टि नहीं है, अब अर्जुन कृष्ण के साथ भाव से जुड़ा है, प्रेम से जुड़ा है, श्रद्धा से जुड़ा है, तो परम गोपनीय है। क्योंकि भगवान कहते हैं जो अपना स्वरूप है वो परम गोपनीय है, निज स्वरूप है वो परम गोपनीय है। उसे और विज्ञान सहित उस ज्ञान को पुनः जिसको जानकर तू दुख रूप संसार से मुक्त हो जाएगा, विज्ञान सहित, विज्ञान सहित अनुभव से, अंतर की यात्रा में उतरो, उस अनुभव में जाओ, विज्ञान सहित उस ज्ञान को। खाली देखो बौद्धिक है, किसी ने कहा दूसरे ने सुना, लेकिन अगर उसके साथ श्रद्धा ना हो, भाव ना हो, तो ज्ञान है, इंटेलेक्चुअल है वो खाली, बुद्धि से बुद्धि तक गया वो, उसके साथ भाव नहीं जुड़ा, प्रेम नहीं जुड़ा। अब प्रेम को भी देखने का कोई उपाय नहीं है, एक प्रेम को भी देखने का कोई उपाय नहीं कि प्रेम है या नहीं। एक माँ को देखें आप, एक माँ अपने बच्चे के लिए कितना श्रम करती है, एक माँ अपने बच्चे के लिए कितना श्रम उठाती है। अब माँ से कहो कि प्रेम को प्रकट होके जरा दिखाओ कैसा होता प्रेम, प्रकट करने का कोई उपाय नहीं। अब उसके क्रियाकलाप से, व्यवहार से, हार भाव भाव से ही प्रेम प्रकट हो रहा है। प्रेम की सुगंधी, प्रेम का सौंदर्य प्रकट हो रहा है कि माँ जिस तरीके से अपने बच्चे की देखभाल करती है, प्यार करती है, संभालती है, सुधारती है, वो भाव प्रकट हो रहा है। लेकिन वो भाव जो है हृदय के, के स्तर पर है, उसे बाहर से कोई उपाय नहीं है दिखाने का। तो भगवान कहते हैं विज्ञान सहित उस ज्ञान को, अनुभव के सहित। और ये विज्ञान का ज्ञान तो हर व्यक्ति को हो जाता बुद्धि के स्तर पर, लेकिन अर्जुन के साथ अब विज्ञान है, विशेष ज्ञान, क्योंकि अर्जुन के साथ अब श्रद्धा जुड़ी है, विश्वास जुड़ा है, भाव जुड़ा है।
एक बच्चा अपने बाप को कहता, एक बच्चा बाप को कहता है कि मुझे तो सुना है बगीचे में बहुत सुंदर फूल लगे हैं, मुझे देखने जाना है। समुद्र के किनारे बहुत उगता हुआ सूरज, समुद्र की लहरें बहुत सुंदर होती है, मुझे देखने जाना है। अब बच्चा समुद्र की लहरें देखना चाहता है, बगीचे में खिले हुए सुंदर फूल देखना चाह, चा, चाहता है तो बाप कहेगा मेरी अंगुली पकड़ो चलो मेरे साथ, मेरी उंगली पकड़ के चलो मेरे साथ, मैं ले चलेंगे वहां। और बच्चा ये कहे कि नहीं, पहले पक्का बता दो कि तुम मुझे पहुंचाओगे, कहीं भटका तो ना दोगे। अगर बच्चे के मन में संदेह है, प्रश्न है, अश्रद्धा है, तो वो उंगली पकड़ने को तैयार नहीं होगा, साथ चलने को तैयार नहीं होगा। और बच्चे में श्रद्धा है, भाव है, भक्ति है, विश्वास है पिता पर, तो बाप की उंगली पकड़ेगा और बाप उसे उस बगीचे में ले जाएंगे जहां सुंदर फूल खिले हुए हैं। बाप उस बेटे को उस जगह ले जाएगा जहां सागर पर सुंदर लहरें हैं और सूर्य का प्रकाश से सुंदर लग रही हैं। लेकिन बच्चे में बाप की उंगली पकड़ने का भाव तो हो, श्रद्धा तो हो, उतना समर्पण तो हो। भगवान कहते हैं वो अनुभव तुझे आएगा क्योंकि अब तू अनसूया भी, अब तुझे दोष दृष्टि, और जिसको जानकर तू दुख रूप संसार से मुक्त हो जाएगा। ज्ञात्वा अशोभात मोक्ष से, जिसको जानकर तू दुख रूप संसार से मुक्त हो जाएगा। और देखो ये किसी के लिए है, क्योंकि दुख का कारण है संसार, दुख का कारण है हमारा मन, दुख का कारण है हमारा अहंकार, दुख का कारण है हमारा संसार के साथ संबंध, संसार के साथ तादात्म्य, संसार के साथ आसक्ति। तो जब तक संसार के साथ आसक्ति है, तादात्म्य है, मैं शरीर हूं, शरीर मैं शरीर हूं, अहंकार शरीर मेरा है, ममता, तो शरीर है, मन हूं, तो उससे साथ संसार भी जुड़ जाएगा। तो हमें व्यक्ति भी चाहिए, वस्तु भी चाहिए, अनुकूल परिस्थिति भी चाहिए। वस्तु, व्यक्ति, परिस्थिति हमारे सब अनुकूल हो, वो हमें चाहिए, क्योंकि शरीर की जरूरतें हैं, मन की जरूरतें हैं। और जब व्यक्ति शरीर मन से मुक्त हो जाता है, शरीर मन बुद्धि से मुक्त हो जाता, अंतर्मुखी होता, चेतना के साथ जुड़ता, तो वहां दुख से मुक्त हो जाता, कामना से मुक्त हो जाता। सारी की सारी कामना का अर्थ है बहिर्मुखी, कामना का अर्थ है बाहर की यात्रा, बाहर की दौड़।
बाहर का संसार, बाहर की खोज, बाहर सुख। कामना का अर्थ है सुख बाहर है, बाहर की दौड़। और जब व्यक्ति कामना मुक्त होता है तो अंदर से जुड़ता है। शरीर का तादाद में तो बाहर की दौड़ आएगी। शरीर की तादाद में है तो आसक्ति है तो व्यक्ति वस्तुओं की आसक्ति बनेगी, कामना आएगी, मांग आएगी, चाह आएगी, वासना आएगी। और जब व्यक्ति के अंदर से शरीर मन बुद्धि का तादाद में टूटे, आत्मा के साथ तादाद बने तो कामना ऐसे ही तिरोहित हो जाती, जैसे नए पत्ते आते वृक्ष में, पुराने पत्ते झड़ जाते। जैसे सूरज निकलता है, अंधेरा छट जाता। ऐसे ही व्यक्ति के अंदर जब अंतर से जुड़ता है तो बाहर से उसका तादाद में टूट जाता है, बाहर से उसकी आसक्ति टूट जाती है। और फिर वो जो बाहर से हटा, अंदर मुड़ा परमात्मा के तो भगवान कहते हैं, वो सभी दुखों से मुक्त हो, क्योंकि दुख थे बाहर की यात्रा, बाहर की दौड़, बाहर की चाह, बाहर की मांग। अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं राज विद्या राजगुह्यम पवित्रम इदम उत्तमम प्रत्यक्षावगमम धर्म्यम सुखम कर्तुम अव्ययम। भगवान कहते हैं, ये विज्ञान सहित ज्ञान सब विद्याओं का राजा, राज विद्या सब विद्याओं का राजा, सब गोपनीयों का भी राजा, अति पवित्र, अति उत्तम, प्रत्यक्ष फल वाला, धर्मयुक्त, साधन करने में बड़ा सुगम और अविनाशी है। भगवान ने कितनी, कहते हैं ये लगभग आठ बातें, एक, दो, चार, पाँच, आठ बातें भगवान ने इसमें एक साथ कह दी। अब क्या है, यह विज्ञान सहित ज्ञान कैसा है? सब विद्याओं का राजा, राजविद्या। राजविद्या है, राजगुह्यम है। राजविद्या क्यों है? देखो, दो तरह के ज्ञान हैं। एक ज्ञान है पदार्थ का ज्ञान, वस्तुओं का ज्ञान, व्यक्तियों का ज्ञान, बाहर का ज्ञान। बाहर की वस्तु, व्यक्ति, पदार्थ का ज्ञान एक है, और दूसरा है स्वयं का ज्ञान, आत्मज्ञान। आज सारी दुनिया में देखो, बाहर का ज्ञान तो बहुत है। आज जितने तुम्हें पढ़े लिखे लोग मिलेंगे, डिग्री होल्डर मिलेंगे, यूनिवर्सिटियों से पीएचडी किए हुए मिलेंगे, उनके पास बाहर का ज्ञान है, लेकिन आत्मज्ञान नहीं है, स्वयं का ज्ञान नहीं है कि मैं खुद क्या हूं।
वो पहाड़ों के बारे में बता देंगे, वृक्षों के बारे में बता देंगे, तार चांदों के, चाँद तारों के बारे में भी बता देंगे, ग्रह नक्षत्रों के बारे में बता देंगे, लेकिन वो स्वयं के से अनभिज्ञ हैं। स्वयं का ज्ञान नहीं है, स्वयं का ज्ञान नहीं। वो कोई एक वैज्ञानिक जिसे अंतरिक्ष का बहुत ज्ञान था, रास्ते में जा रहा और आकाश की तरफ़ उसकी दृष्टि है कि ये ये ग्रह है, ये ये ग्रह है, ये ये ग्रह है, ये सप्तऋषि मंडल है, ये ध्रुव तारा, आकाश की तरफ़ दृष्टि करके जा रहा, देख रहा। संयोग की बात है, हल्का अंधेरा था, इसलिए बाहर के तारे देख रहा था वो, दृष्टि आकाश की तरफ़ थी, लेकिन जब जा रहा था तो रास्ते के किनारे ही एक कुआँ था जिसमें वो गिर जाता। अंधा कुआँ था, पानी नहीं था, उसमें गिर जाता। और जब गिर जाता ज़ोर ज़ोर से चिल्लाया, मुझे बचाओ बचाओ। गाँव की एक बूढ़ी औरत घास काट के खेत से ला रही थी, अपने पशुओं के लिए घास लेके जा रही थी। उसने किसी की आवाज़ गिरने की सुनी और आवाज़ सुनी तो दौड़ी। उसने अपना घास का गट्ठर खोला, वो रस्सी निकाली और रस्सी उस अंधे कुएँ में गिरा के उसे सहारा दे के उस वैज्ञानिक को बाहर निकाला। उसे बाहर निकाला जब कुएँ से बाहर तो उस वैज्ञानिक ने उसका बड़ा धन्यवाद दिया, बड़ा आभार व्यक्त किया कि तुम्हारा मुझ पर बड़ा उपकार है। अब मैं तुम्हारे उपकार उपकार का कैसे प्रत्युत्तर दूँ? तुम्हारे उपकार का कैसे प्रत्युत्तर दूँ? कैसे मैं तुम्हारे एहसान को पूरा करूँ? तो उस वैज्ञानिक ने कहा, देखो, मैं बहुत बड़ा वैज्ञानिक हूँ। अंतरिक्ष के बारे में, तार चांदों के बारे में, सितारों के बारे में मुझे बहुत ज्ञान है। ये चाँद तारों का, अंतरिक्ष का मुझे बहुत ज्ञान है। और अगर तुम्हें कभी ज़रूरत पड़े तो मैं तुमसे कोई फ़ीस नहीं लेंगे। अन्यथा ये ये तो बहुत ज्ञान में दूसरों को जब लेक्चर देने जाते हैं तो लाखों लाखों रुपए मांगते हैं लेक्चर के। तुमसे, तुम्हें मुफ़्त में हम ये ज्ञान देंगे। वो बुढ़िया हंसने लगी कि जैसे ज़मीन के गड्ढे ना दिखने हों। बूढ़ी वो औरत गाँव की हंसने लगी कि जैसे ज़मीन के गड्ढे तो दिख नहीं रहे और आकाश के तार, चाँद तारों के ज्ञान का अहंकार लिए कि तार चांदों, चाँद तारों के ज्ञान का अहंकार लिए कि मुझे चाँद तारों का ज्ञान है, ज़मीन के गड्ढे दिख नहीं रहे हैं तो इसका ज्ञान कितना प्रमाणिक होगा, कितना झूठा होगा, कितना ऊपरी ऊपरी होगा। भरोसे लायक है क्या ऐसा ज्ञान जैसे ज़मीन के गड्ढे ना दिखते हो?
आज हमारी यही स्थिति है कि बाहर का बा, अंतरिक्ष का ज्ञान बहुत हो गया, व्यक्ति, वस्तु, परिस्थिति, पदार्थ का ज्ञान बहुत है, वृक्षों का ज्ञान, पहाड़ का ज्ञान, नदियों का बहुत ज्ञान हो गया, लेकिन स्वयं के ज्ञान से वंचित है, स्वयं के ज्ञान से वंचित है। और उसका परिणाम यही है कि हम खुद गड्ढे में गिर रहे हैं, दुख से मुक्त नहीं हो पा रहे, दुख और बढ़ते जा रहे हैं। ये ज्ञान भी बढ़ता जा रहा और दुख भी बढ़ता जा रहा, अहंकार बढ़ता जा रहा। इसलिए मैं कहते ना कि इन काशी के पंडितों के पास ये से बाहर का ज्ञान था, पदार्थ का ज्ञान था। यूनिवर्सिटियों में देखो प्रोफेसरों के पास, अब जितना बिना पढ़ा लिखा आदमी, डिग्री होल्डर, पीएचडी वाले, ये जल्दी नहीं, इनमें अहंकार बहुत हो जाता है कि मैंने बहुत कुछ पा लिया, मुझे बहुत ज्ञान है। जबकि इस ज्ञान का इस ज्ञान से कोई संबंध नहीं। पदार्थ का ज्ञान और परमात्मा के ज्ञान का कोई संबंध नहीं है। बाहर की दुनिया का ज्ञान और अंदर के अंतर चेतना का ज्ञान, दोनों के बीच में कोई संबंध नहीं है। लेकिन आदमी ने जिसने बाहर का ज्ञान लिया उसको लगता अब मुझे सब ज्ञान आ गया, अब मुझे किसी और ज्ञान की जरूरत नहीं हुई। उसका अहंकार बीच में अवरोध बन जाता, रुकावट बन जाती कुछ और जानने के लिए। लेकिन भगवान कहते ये जो है गूढ़ ज्ञान है, अंदर का ज्ञान, ये गूढ़ ज्ञान है, राज, राज ज्ञान, राज विद्या है। ये ऐसा ज्ञान है कि जब तक ये ज्ञान नहीं होगा तो दुखों से छुटकारा नहीं होगा। आज यूनिवर्सिटियों में लोग देखो, कबीर के ऊपर, रविदास के ऊपर, मीरा के ऊपर, नानक के ऊपर लोग पीएचडी कर रहे हैं, थीसिस लिख रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं, लेकिन उन्हें मालूम नहीं नानक कबीर बिना पढ़े लिखे थे, बिना पढ़े लिखे कबीर, बिना पढ़े लिखे नानक, बिना पढ़े लिखे रविदास, अब उनके ऊपर पीएचडी हो रही। तो उनके पास वो बाहर का ज्ञान नहीं था, आत्मज्ञान था। उनकी अंतर ज्योति से जुड़े हुए थे, अंतर की चेतना से वो जुड़े हुए थे, अंतर के अनुभव से जुड़े हुए थे। उनके पास वो राज विद्या थी। बाहर की सारी विद्याएँ वो विद्या नहीं है, वो अविद्या है जो दुखों से मुक्त नहीं कर, करा पाती है। अगर कोई व्यक्ति दुख से मुक्त होगा, दुख से कोई मुक्त होगा, भगवान कहते हैं ना, जैसे पिछले श्लोक में दिया है, दुख रूप संसार से कोई मुक्त होगा वो राज विद्या से होगा, परमात्मा के ज्ञान से होगा, पदार्थ ज्ञान से नहीं होगा। किसी किसी कितने वैज्ञानिकों को देखो कि तमाम वैज्ञानिक अंत में तमाम तरह के उनको मानसिक विषाद से घिर जाते हैं, डिप्रेशन हो जाता है, सुसाइड कर लेते हैं लोग।
अब तुम देखो, ये अपढ़ लोग कम करते हैं, पढ़े लिखे लोग, संपन्न लोग, पढ़े लिखे लोग डिप्रेशन में जाते हैं। जो बुद्धि संपन्न है, डिग्री होल्डर है, उनके पास आत्मज्ञान नहीं। अगर आत्मज्ञान रहा होता, राजविद्या रही होती, तो शायद ये जीवन का दुष्परिणाम ये ना आते। भगवान कहते हैं वो राजविद्या है, राजगुह्यम है, और सब गोपनीयों में भी गोपनीय है। ये ऐसा ज्ञान भी उपनिषदों में आता ना, ऐसा ज्ञान है जिस ज्ञान को जान के सब कुछ जानना हो जाए। जिस ज्ञान को उपनिषदों में कहते हैं, शिष्य अपने गुरु से पूछता है ऐसा कौन ज्ञान है जिस ज्ञान को जानने से सब कुछ जानना हो जाए। तो गुरु ने कहा जो आत्मज्ञान है वही सभी ज्ञानों को जानना है। अंतर की ज्योति से ही बाहर की ज्योति प्रकाशित हो रही, बाहर का संसार प्रकाशित हो रहा है। हमने सूर्य चाँद को भी जाना है तो सूर्य चाँद के प्रकाश को जानने के लिए अंदर के प्रकाश से जाना है, अंदर की ज्योति से जाना है, अंदर के प्रकाश से जाना है। हम संसार का ज्ञान भी ले पा रहे हैं तो अंदर के ज्ञान से, कि अगर वो अंदर की आत्म ज्योति ना होती, आत्म चेतना ना होती, तो संसार का कोई ज्ञान भी ना हो सकता था। संसार का ज्ञान तो एक सीमित है, लेकिन उसके लिए जो पात्र बना, कंटेनर बना, वो बना है अंतर का ज्ञान, आत्मज्ञान। आत्मज्ञान इतना विराट है, असीम है ये, और वो पूर्ण है, उसमें कोई लघुता नहीं है। संसार के ज्ञान में सदा लघुता, कोई आदमी नहीं कहेगा मैंने सब कुछ जान लिया। संसार का ज्ञान के बारे में कोई नहीं कहेगा हमने सब कुछ जान लिया, क्योंकि जितने वैज्ञानिक होते हैं उन्होंने यही कहा कि अभी तक मैंने ऐसा जाना, अभी तक मैंने ऐसा जाना। और एक वैज्ञानिक ने जो कोई खोज की, दूसरा वैज्ञानिक उसका विरोध कर देता, कंट्राडिक्टरी वो कर देता, उस कंट्राडिक्शन कर देता, विरोध कर देता कि ये नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे है। लेकिन आत्मज्ञान, जितने आत्मज्ञानी हुए सभी सयाने एक मत, सभी सयाने एक मत, जितने आत्मज्ञानी हुए। बुद्ध ने जो कुछ कहा, महावीर ने जो कुछ कहा, वही नानक ने भी कहा, वही कबीर ने भी कहा, वही मीरा ने भी कहा, क्योंकि सबके अनुभव एक जैसे हैं। दृष्टि अलग-अलग कहेगी लेकिन अनुभव अलग-अलग। अगर आज से हजार साल पहले गुड़ किसी के लिए मीठा था तो वो गुड़ आज भी मीठा है। हाँ, जिन्होंने स्वाद लिया उनके लिए मीठा है, जिन्होंने मात्र आँख से देखा था वो कहेंगे नहीं, पहले वाला गुड़ काला होता था, अब गुड़ जरा सफेद हो गया।
अब उनकी आँख, उनका अनुभव नहीं है। वो आँख से जिन्होंने जाना है, आँख तो भेद खड़ा करेगी, लेकिन जिनका स्वाद है, वो कहेंगे हमने स्वाद लिया है। जो बुद्ध का ने जो स्वाद लिया है, वही महावीर ने लिया, वही नानक ने लिया, वही कबीर ने लिया, वही मीरा ने लिया। भगवान कहते हैं, अति गोपनीय है, गोपनीय में भी गोपनीय क्योंकि गोपनीय ना होता, प्रकट होता तो सब ज्ञानी हो जाते, सब ज्ञानी हो जाते। लेकिन हो क्यों नहीं पा रहे हैं? उस पर उनकी दृष्टि ही नहीं है। उसी जरा वो सुना ना, वो कोई कोई भिखारी मंदिर के बाहर बैठ के 20 साल तक भीख माँगता रहा। एक भिखारी मंदिर के पास बैठ के 20 साल भीख माँगता रहा और 20 साल बाद जब उसकी मौत होती है तो गाँव के लोगों ने देखा इस भिखारी का कोई था नहीं, उसकी मौत हो गई तो उसकी लावारिस लाश को गाँव के लोगों ने उसकी अंत्येष्ट क्रिया की। और जहाँ बैठा रहा 20 साल उसे वहाँ झाड़ू ना लगी, जगह भी गंदी हो गई। तो सारा कूड़ा कचरा लोग उठाने के लिए जरा अपने घरों से फावड़ा फावड़ा ले आए, कोदाली ले आए, हल्की हल्की मिट्टी उखाड़ी और हल्की हल्की मिट्टी उखाड़ हटाई वहाँ से तो एक खजाना उसके नीचे मिला। जहाँ वो भिखारी बैठ के भीख माँगता था, उसी के नीचे खजाना दबा पड़ा था। क्योंकि उस भिखारी को मालूम ही नहीं था कि वो खजाने के ऊपर बैठ के कौड़ी कौड़ी मांग रहा है। एक एक पैसा दुनिया के सामने मांग रहा है, खजाने के ऊपर बैठा हुआ, उसे खजाने की कोई खबर नहीं थी। अति गोपनीय है। उसे कोई गुरु मिला होता, कोई ज्ञानी मिला होता तो उसे उस ज्ञान का परिचय करा देता जो उसकी निज कभी भी किसी व्यक्ति की दरिद्रता अगर मिटेगी तो बाहर के धन से नहीं मिलेगी, वस्तु व्यक्तियों से नहीं मिटेगी, वो दरिद्रता मिले अंतर का धन पाएगा। जब अंतर का धन पाया, इसे कहते हैं आध्यात्मिक संपदा, स्पिरिचुअल वेल्थ, अंदर की जब संपदा पाएगा तो उसकी दरिद्रता मिटेगी। अन्यथा जिन्होंने अंतर से जुड़े नहीं है, अंतर की खबर नहीं है, अंतर की संपत्ति नहीं पाई, वो राजाओं को भी तुम भिखारी ही पाओगे। उनमें भी वही रिक्तता है, वही खालीपन है, वही अभाव है जो भिखारी में है, वही राजा में भी है। और कभी-कभी ये राजा ज्यादा भिखारी होते हैं भिखारियों से। भिखारी की मांग छोटी पूरी होगी, राजाओं की मांग और बड़ी बड़ी है। इसलिए भगवान कहते हैं ये बड़ा ही गोपनीय है, राजगुह्यम गोपनीय है। खुद की पात्रता हो, किसी महापुरुष की, गुरु की कृपा हो जाए अब अर्जुन की पात्रता बनी कि अर्जुन में श्रद्धा जगी, विश्वास जगा, समर्पण जगा, प्रेम जगा कृष्ण के प्रति। तो कृष्ण जैसा ज्ञानी अब उनको बता पा रहा कि अब मैं तुम्हें बता रही जो अति राजविद्या है, राजगुह्यम है, सभी विद्याओं का राजा है और सब अति गोपनीय है और अति पवित्र है, अति उत्तम है, अति पवित्र है। नहीं ज्ञानेन सदृशम पवित्रम यह विद्यते, भगवान कहते हैं ना, नहीं ज्ञानेन सदृशम पवित्रम यह विद्यते। ज्ञान है पवित्रता और अज्ञान है अपवित्रता। जब ज्ञान आया तो अपवित्रता ऐसे ही चली जाती है जैसे सूरज निकला और रात चली गई। सूरज के निकलने से जैसे रात चली गई, अंधेरा छट गया, ऐसे ही भगवान कहते हैं जब अंदर से ज्ञान आता तो अपवित्रता चली जाती है, पाप चले जाते। ऐसे व्यक्ति से कोई आत्मज्ञानी सोचो, कोई बुद्ध, जिस बुद्ध महावीर से कोई अपेक्षा रखेगा कि वो हिंसा का रास्ता लेंगे, किसी को सताने का रास्ता लेंगे, किसी का शोषण का रास्ता लेंगे, किसी को ठगने का रास्ता लेंगे, कोई ऐसा अपेक्षा कर सकता? जैसे अंतर ज्योति जगी, अब जैसे हम निषेध कहते थे कि ये ना करो, ये ना करो, कहने की ज़रूरत ही नहीं। अंदर की ज्योति जगी, निषेध उससे हो गई नहीं। एक आदमी अंधा हो और उसको आप कहें कि जरा सीधे जाना और फिर वहाँ आगे जाके दाएँ मुड़ जाना और फिर सीधे जाना, फिर बाएँ मुड़ जाना, तो तुम फर्नीचर से नहीं टकराओगे, दीवार से, फर्नीचर से नहीं टकराओगे। अब कितना ही बता दो, वो कहीं ना कहीं फर्नीचर से भी टकराएगा, दीवार से भी टकराएगा। अगर उसे आँख मिल जाए, अगर उसे आँख मिल जाए तो ना दीवार से टकराएगा, ना फर्नीचर से टकराएगा, ना दरवाज़ा बताना पड़ेगा, वो दरवाज़ा से बाहर चला जाएगा, क्योंकि आँख मिल गई। ज्ञानी के पास आँख आ गई और जब ज्ञानी के पास आँख आ गई है तो अपवित्रता उससे होगी नहीं, पाप उससे होगा नहीं, उसे निषेध की बताने की ज़रूरत ही नहीं, ये ना करो कहने की ज़रूरत ही नहीं। इसलिए वेदों में आप देखें जितने विधि और निषेध हैं ये सब ब्रह्मचारी के लिए हैं, गृहस्थ के लिए हैं, वानप्रस्थ के लिए, लेकिन संन्यासी के लिए वेदों में कोई विधि निषेध नहीं है, क्योंकि ज्ञानी के पास आंख है, संन्यासी के पास आंख है, और संन्यासी वही है जिसके पास आंख हो, फिर उससे निषेध निषेध होगा ही नहीं, बुराइयां होगी नहीं। तो भगवान कहते ज्ञान अपने में भी पवित्र करने वाला अति पवित्र है।
सोचो, जब दिया ही रोशनी ही आ गई तो अब ऐसे व्यक्ति से अंतर ज्योति जग गई, अंतर ज्ञान अग आ गया तो उससे बुराइयाँ नहीं होगी, पवित्रता है, वो उसे पवित्र करेगा। और अति उत्तम है, अति उत्तम है, इससे ज़्यादा उत्तम कुछ है ही नहीं, क्योंकि उसकी यात्रा या उत्तम का अर्थ है जो प्रकाश की तरफ़ लेके जा रहा है, और उत्तम का अर्थ है जो हमें ऊपर की तरफ़ लेके जा रहा, जो हमें ऊर्ध्वगामी कर रहा है, जो ज्ञान हमें ऊर्ध्वगामी कर रहा है, और ये ज्ञान हमें प्रकाश की तरफ़ लेके जा रहा, प्रकाश की तरफ़ लेके जा रहा। तो भगवान कहते हैं वो ज्ञान तुझे बताएँगे जो राजविद्या है, राजगुह्यम है, अति पवित्र है, अति उत्तम है और प्रत्यक्ष फल वाला है। प्रत्यक्ष फल वाला। प्रत्यक्ष फल क्या है? सूरज निकलता है तो प्रत्यक्ष फल ये आता है कि सूरज के निकलने से अंधेरा गया, प्रत्यक्ष फल है। और सूरज के निकलने से फूल खिलने लगे, प्रत्यक्ष फल है। सूरज के निकलने से पक्षियों में भी जीवन आ गया, पक्षी चहचहाने लगे, ये प्रत्यक्ष फल है। और सूरज के निकलने से जो व्यक्ति को डर था कि कहीं वस्तुओं से टकरा ना जाए, गिर ना जाए, चोट ना खा जाए, अब गिरने का डर कोई डर नहीं, क्योंकि वस्तु उसे दिख रही है, प्रत्यक्ष है। तो भगवान कहते हैं इस ज्ञान का प्रत्यक्ष फल है। जिन्हों के जीवन में ज्ञान की किरण आई है, ज्ञान का प्रकाश आया है, वो दुखों से मुक्त हो गए। ये प्रत्यक्ष फल है, वो दुखों से मुक्त हो गए। उनकी अब कोई मांग नहीं रही, उनकी कोई चाह नहीं रही, उनकी कोई वासना ना रही, वो अंदर से तृप्त हैं, संतुष्ट है, आत्मरति है, आत्मतृप्त है। तो ये प्रत्यक्ष फल है कि आत्मतृप्त है। और जो तृप्ति हम बाहर खोज रहे थे, व्यक्तियों में, वस्तुओं में, विषयों में, भोगों में बाहर तृप्ति खोज रहे थे, वहां से व्यक्ति हट गया। क्यों हट गया? कि अंदर मिल गया। जहां बाहर मृग मरीचिका थी, यथार्थ नहीं था, बाहर मृग मरीचिका थी, पानी होने का आभास था, लेकिन अंदर से यथार्थ में जल मिल गया और प्यास बुझ गई, जल मिल गया। तो भगवान कहते हैं प्रत्यक्ष फल वाला है, प्रत्यक्ष फल वाला है और धर्मयुक्त है। धर्मयुक्त साधन करने में धर्मयुक्त, इसमें कहीं अधर्म, अधर्म वहां होता है कि हम जब संसार की दौड़ हो, संसार की वस्तुएं सीमित हैं, चाहने वाले अनेक हैं, वस्तुएं सीमित हैं, चाहने वाले अनेक असीम हैं, उनकी कोई सीमा नहीं है, अनंत है। तो संघर्ष होगा, अधर्म होगा कि हमें जो हमें धन चाहिए, पद चाहिए, वो कैसे भी आए, भाई एन के प्रकार झूठ से, छल से, प्रपंच से, धोखा से, कैसे भी आए, बुराई से आए, भलाई से आए, कैसे भी आए, भाई हुक और बाई क्रुक। तो भगवान कहते हैं जब संसार की मांग होगी, संसार की चाह होगी, संसार से आसक्ति होगी, तो अधर्म भी आएगा, बुराइयाँ भी आएँगी, अपवित्रता भी है। लेकिन ऐसा व्यक्ति जो अंदर की खोज है, यहाँ ये कमी नहीं है, धन की सीमा है, लेकिन अंतर आत्मज्ञान की कोई सीमा नहीं है। आत्मज्ञान की कोई सीमा नहीं कि भाई हमें मिलेगा तो दूसरे को नहीं मिलेगा, या आत्मज्ञान ज्यादा लोग होंगे तो आत्मज्ञान कुछ कम पड़ जाएगा, बाहर की वस्तुएँ कम पड़ जाएँगी, धन कम पड़ जाएगा, लेकिन आत्मज्ञान कम नहीं पड़ेगा। हर आदमी की संभावना है, हर आदमी की संभावना है, और वो संभावना अपने अंतर में निहित है, बाहर से नहीं, अंतर में निहित है। हर व्यक्ति भविष्य का बुद्ध है, हर व्यक्ति भविष्य का नानक है, हर व्यक्ति भविष्य का बुद्ध है। ये बौद्धत्व, संबोधि हर व्यक्ति में जग सकती है। हर बीज में वृक्ष छिपा हुआ है, जैसे हर बीज में वृक्ष छिपा हुआ है, ऐसे ही हर व्यक्ति के अंदर संबोधि हो जगी हुई है, बुद्धत्व की संभावना है हर व्यक्ति में। और उसमें कोई कमी नहीं आएगी कि ज्यादा आत्मज्ञानी हो जाएँगे तो ज्ञान में कमी है। ज्ञान, ये ज्ञान ऐसा है और बढ़ता है। तो भगवान कहते हैं धर्मयुक्त साधन रूप में, और बड़ा सुगम है और अविनाशी है, बड़ा सुगम है। सुगम इसलिए है क्योंकि इसे बाहर से कुछ नहीं है, इसके लिए कोई पढ़ाई लिखाई नहीं चाहिए, कोई पुस्तक नहीं चाहिए, कोई यूनिवर्सिटी नहीं चाहिए, कोई टीचर नहीं चाहिए, और यहाँ तक कि ये इंद्रियाओं का भी कोई योगदान नहीं है। अगर इंद्रियाओं का होता कि आँख वाले को ही ये ज्ञान मिलेगा तो अंधे सूरदास को ना मिलता, आँख वाले को ही मिलेगा तो अंधे सूरदास को ना मिलता। सोचो, पढ़े लिखे को ही मिल, मिलेगा ये ज्ञान तो शायद कबीर को ना मिलता, रविदास को ना मिलता। लेकिन भगवान कहते हैं हर व्यक्ति को बड़ा सुगम है, क्योंकि हर व्यक्ति की निजता है, हर व्यक्ति की वो निजता है, सुगम है। इसके लिए कोई पढ़ा लिखा होना जरूरी नहीं, किसी भाषा का जानना जरूरी नहीं है, किसी यूनिवर्सिटी में जरूरी नहीं, यानी कि भाई गरीब आदमी को नहीं मिलेगा कि, कि वो स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी नहीं जाता, अमीर को ही मिलेगा ना, कोई यूनिवर्सिटी नहीं जरूरत, किसी पैसे की कोई जरूरत नहीं, किसी बाहर की कोई भाषा सीखने की कोई जरूरत नहीं है, कोई आंख के इंद्रियों की जरूरत नहीं है कि वो इंद्रियों का विषय भी नहीं है।
इसलिए तो नानक, बुद्ध, कबीर, मीरा ऐसे लोग पा जाते। बड़ा सुगम है भगवान कहते हैं, क्योंकि इसमें बाहर की यात्रा नहीं, अंदर की यात्रा है। बाहर से कुछ पाना नहीं है, अंदर से जुड़ना है। और ये अंदर से जुड़ने की संभावना, ये संभावना हर व्यक्ति की है। ये हर व्यक्ति में, हर बीज में वृक्ष है। ये संभावना सबके साथ निहित है। बस बस शर्त यही है कि बाहर की दुनिया से हटे, अंदर की तरफ़ मुड़े। अगले श्लोक में भगवान कहते हैं, अश्रद्धाना पुरुषः धर्मस्यास्य परम तप अप्राप्य माम निवर्तन्ते मृत्यु संसार वर्तमनि। भगवान कहते हैं, हे परम तप, इस उपर्युक्त धर्म से, धर्म में श्रद्धा रहित पुरुष मुझको न प्राप्त होकर मृत्यु रूप संसार चक्कर में भ्रमण करते रहते हैं। भगवान कहते हैं, वही बात जो मैं कह रहा चुका हूँ। भगवान कहते हैं, इस उपर्युक्त धर्म में श्रद्धा रहित, अश्रद्ध धाना, श्रद्धा रहित पुरुष मुझको प्राप्त न होकर मृत्यु रूप संसार चक्र में भ्रमण करते रहते हैं। भगवान कहते हैं, जो श्रद्धा रहित हैं, जब श्रद्धा रहित कौन है, उन्हीं को भगवान ने आगे पीछे किया था अनसूयवे। जो सूजवे जो सूजवे मतलब है जिनमें दोष दृष्टि है, और अनसूयवे माने जिसमें दोष दृष्टि नहीं है। तो धर्म युक्त भगवान के जो धर्म अश्रद्ध धाना, धर्म में श्रद्धा श्रद्धा रहित हैं, धर्म में श्रद्धा रहित हैं। अब अश्रद्ध धाना अश्रद्धा है तो व्यक्ति, अब बच्चा बाप कहेगा मेरी उंगली पकड़ो, मुझे हाथ पकड़ाओ, मैं तुम्हें लेके चल रहे बगीचे में, जहाँ सुंदर फूल खिले हैं, जहाँ पक्षियों का कलरव नाद है, तुम चलो मेरे साथ, पक्षियों का संगीत सुनाएँगे, सुंदर फूल खिले हैं, चलो मेरे पकड़ो मेरे। और बच्चा कहे नहीं, तुम कहीं भटका ना दो, भुला ना दो, पहले पहले प्रमाण दो, तर्क दो, सिद्ध करो। तो बच्चा अगर हाथ पकड़ने से इनकार करे तो फिर वो बच्चा उस बगीचे का दर्शन नहीं कर पाएगा, बगीचे की सुंदरता का आनंद ना ले पाएगा। अगर बाप, बच्चा अपने बाप की उंगली पकड़ने से इनकार कर दे। ऐसे ही भगवान कहते हैं जो अश्रद्धा धाना, जो श्रद्धा रहित हैं, उन्हें उन्हें विश्वास नहीं होगा, न शास्त्रों पर विश्वास, न गुरु पर विश्वास, न संतों पर विश्वास। ऐसा व्यक्ति जैसे विश्वास न श्रद्धा नहीं है, भरोसा नहीं है, जो खोज के लिए तैयार नहीं है। और मैंने कहा श्रद्धा का अर्थ है ना विश्वास ना अविश्वास। तो बहुत बार अविश्वास को दबाने की चेष्टा है, अंदर अविश्वास है तो बाहर से विश्वास को द, का आवरण पहनेगा। विश्वास अविश्वास को विश्वास से दबाना चाहेगा, लेकिन जहाँ विश्वास अविश्वास दोनों खत्म हो जाते हैं वहाँ श्रद्धा पैदा हो जाती है, वहाँ समर्पण पैदा हो जाता है।
जहाँ समर्पण हो जाए, ऐसा श्रद्धा हो जाए, भगवान कहते हैं, जो श्रद्धावान लभते ज्ञानम, श्रद्धावान है भगवान को प्राप्त होते हैं, और जो अश्रद्ध धाना है, वो उनको भगवान को प्राप्त ना होकर मृत्यु संसार चक्र में भ्रमण करते हैं। मृत्यु रूप संसार संसार मृत्यु संसार वर्तमनी, इसी संसार में। पुनरपि जन्म, पुनरपि मरणम, पुनरपि जननी जठरे शयनम, यह संसारे खल दुस्तारे, कृपया पारे पाही मुरारे। भगवान कहते हैं, ऐसा व्यक्ति बार बार संसार में जन्म, मृत्यु, जरा व्याधि, माँ के उदर में जाना, इसी संसार से, क्योंकि उसे विश्वास नहीं हो पा रहा, भरोसा नहीं, श्रद्धा नहीं है। ना गुरु में श्रद्धा है, ना शास्त्रों में श्रद्धा है, परमात्मा जैसी चीज में उसे कोई श्रद्धा नहीं है, वो समर्पण नहीं कर पा रहा। वो अभी भी बुद्धि से जुड़ा है, तर्क से, और परमात्मा बुद्धि का विषय नहीं है। ये तो वाचो निवर्तन्ते अप्राप्य मनसा है। परमात्मा बुद्धि का तर्क का विषय नहीं है। परमात्मा को पाने के लिए भाव चाहिए, हृदय चाहिए, श्रद्धा चाहिए। तो भगवान कहते हैं जिनके पास भाव नहीं है, श्रद्धा नहीं है, प्रेम नहीं है, ऐसा व्यक्ति मृत्यु संसार के चक्कर में भ्रमण करता रहता है, बार बार पुनरपि जन्म, दुखों के संसार में भ्रमण करेगा, भटकेगा, वो मुक्त नहीं हो पाएगा, जीवन में आनंद की अनुभूति न कर पाएगा, क्योंकि अश्रद्धा धाना। तो भगवान कहते हैं लेकिन अर्जुन तेरे अंदर दोष दृष्टि से मुक्त हुआ है, श्रद्धा उदय हुई है, इसलिए मैं तुझे ये ज्ञान दे रहा हूँ। आज मैं यही समाप्त करते हैं। मेरा सभी को प्रणाम, और आज होली पर्व की सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। परमात्मा करे ये होली के रंग सबके जीवन में खुशी के रंग लाएं। जीवन होली के जैसा उत्सव सारे जीवन में उत्सव से भरा रहे। तो होली बहुत बहुत सभी को होली की शुभकामनाएं। और यहीं पर शब्द में अपनी वाणी को विराम देते हैं। हरि ओम।